हेलो फ्रेंड, मैं हैदर और आप देख रहे हैं Chefmanikpuri चैनल। आज आपके सामने लेके आए हैं एक और स्पेशल रेसिपी Bhatti Ka Murg. आज हम बताएंगे आप अपने घर, होटल, रेस्टोरेंट में Bhatti Ka Murg kaise bana सकते हैं। तो बहुत से कमेंट आ रहे थे कि शेफ आप भट्टी के मुर्ग की रेसिपी बनाएं, तो अब हाँ, आज हम उनके लिए भट्टी की मुर्ग की रेसिपी लेके आए। तो वीडियो को पूरा देखना है बिना स्किप किए। चलिए रेसिपी को हम शुरू करते हैं। Bhatti Ka Murg बनाने के लिए हमने लिया है Tandoori chicken. सबसे पहले हम इसमें कट लगा लेंगे। आप देख सकते हैं हम कैसे कट लगा रहे हैं। आपने ऐसा ही कट लगा लेना है। हमने तीन कट नीचे लगाया है, अब तीन कट हम टंगड़ी के ऊपर भी लगा लेंगे और एक कट हम साइड में लगा रहे हैं। आपने ऐसे ही कट लगा लेना है। हमने लेग में लगा लिया है, अब हम ब्रेस्ट पीस में भी कट लगा लेंगे अच्छे से। आप देख रहे हैं हम कैसे कट लगा रहे हैं। आपने ऐसे ही कट अच्छे से ब्रेस्ट में भी लगा लेना है। इससे क्या होएगा कि आपका मसाला अंदर तक पहुंच जाएगा और कबाब या आपका Tandoori chicken जो भी है अच्छे से पक जाएगा। अब इसका हम फर्स्ट मैरिनेशन कर लेंगे। फर्स्ट मैरिनेशन करने के लिए हमने लिया है half teaspoon ginger garlic का पेस्ट, हाफ टी स्पून इसमें हम ऐड कर रहे हैं ग्रीन चिल्ली का पेस्ट, एक पीस हम ऐड कर रहे हैं लेमन जूस, साथ में इसमें हम ऐड करेंगे two pinch black salt, two pinch white salt, two pinch हम इसमें ऐड कर रहे हैं वाइट पेपर। अब आपने इसको अच्छे से मिला लेना है। आप देख सकते हैं हम कैसे मिला रहे हैं। आपने ऐसे ही मिला लेना है। आप इसको लेग बोनलेस में भी बना सकते हैं, बट हम मड्डी का मुर्ग बना रहे हैं तो हम Tandoori chicken में ही बना रहे हैं। आप इसको लेग बोनलेस, ब्रेस्ट बोनलेस में भी बना सकते हैं। आपने चिकन को अच्छे से मिला के दस से पंद्रह मिनट के लिए रख देना है ताकि जो भी हमने मैरिनेशन किया है चिकन में मसाला अब्ज़ हो जाए। इसको रखते हैं जब तक हम साइड में, तब तक हम मसाला बना लेते हैं इसका। हमने लिया है एक बॉल। सबसे पहले हम इसमें ऐड कर रहे हैं टू टेबल स्पून हैंकट। हमने दही को छान लिया था, गाढ़ी कर लिया है। आप भी दही गाढ़ी करके ही बनाएं। साथ में इसमें हम ऐड कर रहे हैं ब्राउन ओनियन और काजू ब्राउन का पेस्ट, एक टेबल स्पून इसमें ऐड किया है। साथ में इसमें हम ऐड कर रहे हैं half teaspoon chop garlic, half teaspoon इसमें हम ऐड कर रहे हैं चॉप जिंजर यानी अदरक, एक टीस्पून इसमें हम बारीक कटा हुआ हरी धनिया ऐड कर रहे हैं यानी ग्रीन कोरिएंडर। साथ में एक टीस्पून इसमें हम ऐड करेंगे लेमन जूस यानी एक नींबू। टू पीस इसमें हम वाइट सॉल्ट ऐड कर रहे हैं। टू पीस इसमें हमने ऐड किया है वाइट पेपर। हाफ टी स्पून इसमें हम ऐड कर रहे हैं चाट मसाला। हाफ टी स्पून इसमें हम ऐड कर रहे हैं ज़ीरा पाउडर। टू पीस इसमें हम ऐड कर रहे हैं भुना ज़ीरा, आप इसको ज़रूर डालें, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। और हाफ टी स्पून इसमें हम चिकन मसाला ऐड कर रहे हैं। हाफ टी स्पून इसमें हम ग्रीन चिल्ली ऐड कर रहे हैं।
साथ में वन टी फोर स्पून हमने जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड किया है। अब हम टू टेबल स्पून ऐड कर रहे हैं मास्टर ऑयल। आप इसको ज़रूर डालें, थोड़ा ज़्यादा ही रखिएगा मास्टर ऑयल। साथ में हम एक टीस्पून इसमें डाला है कलर ऑयल, जिसको हमने बना लिया था हल्दी से। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं टू पिंच कस्तूरी मेथी। अगर आप कस्तूरी मेथी डाल रहे हैं तो इलायची पाउडर ना डालें। अगर आप कस्तूरी मेथी नहीं डाल रहे हैं तो आप इसमें इलायची पाउडर ज़रूर डालें। हमने इलायची पाउडर इसमें नहीं डाला है, कस्तूरी मेथी हम डाल के बना रहे हैं, इसलिए हमने इलायची पाउडर इसमें ऐड नहीं किया है। अब इसमें हम चिकन ऐड कर देंगे, जो कि हमने मैरिनेशन करके रखा हुआ था। आप देख सकते हैं हमने पानी निकाल लिया है चिकन का, जो भी पानी निकला है चिकन में। उसके बाद हम इसका मसाले में अच्छे से मिला लेंगे। आप देख सकते हैं कैसे मिला रहे हैं। आपने मसाला अच्छे से मिला लेना है, बहुत ही बढ़िया मसाला बनाना है, ज़्यादा जल्दी नहीं करना है आपको, अच्छे से इसको मिला लेना है बढ़िया से, ताकि मसाला अंदर तक अच्छे से इसमें लग जाए। आप देख सकते हैं हम कैसे मिला रहे हैं मसाला, कैसे लगा रहे हैं। आपने ऐसे ही लगा लेना है अच्छे से मसाला। मसाला अच्छे से लगाने के बाद आप इसको 10 से 15 मिनट के लिए रख दें, अगर आपके पास टाइम हो तो। अगर ना टाइम हो तो आप डायरेक्ट भी इसको लगा सकते हैं। हम इसको 10 मिनट के लिए रख देंगे, हमारे पास टाइम है। हमारा 10 मिनट हो चुका है। अब इसको हम सरिया में लगा लेंगे। हम सीख वाली सरिया में लगा रहे हैं, हमारा चिकन बड़ा है, आप टिक्के वाली सरिया में इसको लगा सकते हैं। हम सीख वाली सरिया में इसलिए लगा रहे हैं ताकि हमारा चिकन जल्दी पक जाए और पूरा प्रॉपर अच्छे से चिकन पक जाता है मोटी सरिया में। आप देख सकते हैं एक एक करके हमने दोनों पीस को सरिया में अच्छे से लगा लिया है। अब इसमें हम मसाला, प्रॉपर मसाला अच्छे से लगा लेंगे ताकि हमारे चिकन में बढ़िया सा टेस्ट आए। आप देख सकते हैं हमने चिकन में मसाला लगा लिया है। अब इसको हम तंदूर में लगा देंगे। आप इसको घर में बनाना चाहते हैं तो आप इसको पैन में बना सकते हैं, पर उसमें बहुत टाइम लगेगा। हमने इसको आठ मिनट तक पकाया है तंदूर के अंदर। आप देख सकते हैं आठ से नौ मिनट हमारा तंदूर में पका है चिकन। कितना बढ़िया कलर आ चुका है चिकन में। अस्सी परसेंट हमारा चिकन पक चुका है। अब इसमें हम कट लगा रहे हैं। कट लगाने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे बटर, ताकि हमारा चिकन में जो कसर है वो बढ़िया से अंदर तक पक जाए। बटर लगाने से चिकन सॉफ्ट भी हो जाता है, जूसीपन चिकन में रहता है। अब इसको दो से तीन मिनट और पकाएंगे। हमारा दो से तीन मिनट हो चुका है। आप देख सकते हैं हमारा चिकन बढ़िया से पक चुका है। अब इसको हम प्लेटर में निकाल लेंगे। कट करके हम प्लेटर में चिकन को अच्छे से लगा लेंगे। आप देख सकते हैं हम कैसे लगा रहे हैं। आपने ऐसे ही लगा लेना है कट करके। हमने सिल्वर फाइल साइड में लगा दिया है ताकि अगर कोई चिकन को खाएगा गेस्ट तो उसके हाथ गंदे नहीं होंगे। अगर आपके पास सिल्वर फाइल नहीं है तो आप ऐसे भी लगा सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा लेमन जूस, साथ में हम इसमें चाट मसाला और हरी धनिया डाल देंगे। हमारा bhatti ka murg बन के तैयार है। और आप कमेंट ज़रूर करिएगा, जो भी कमी हुआ करे उसके लिए ज़रूर आप बेहिचक कमेंट ज़रूर करके बताइएगा, ताकि हम उस चीज़ की सुधार करेंगे, हम देखेंगे कि हमने क्या गलती की। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you.